हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन का पहला वीडियो जो कि दोपहर 12 बजे के करीब आया था, बहुत ही ज़बरदस्त ब्रेकिंग न्यूज़ है। इस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में जरूर देख लेना। अमेजॉन को बहुत बड़ा झटका लग चुका है। अमेजॉन एंड फ्यूचर ग्रुप का जो फ्यूचर कूपन है उसके साथ उनकी जो डील थी दोस्तों, वहाँ पे कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने मतलब स्टे ला दिया है। यस दोस्तों, एंड इसके चलते रिलायंस में मतलब हम कह सकते हैं जो फ्यूचर रिटेल के जो असेट खरीदने से रिलेटेड जो एक डील चल रही थी वहाँ पे, वो भी केस में अट, अटकी हुई थी, तो वो भी अभी हम लोग को सॉल्व होते हुए देखने को भी मिल सकती है। ऐसी एक उम्मीद की किरण सामने आ रही है। सो ज़रूर इस वीडियो को देख लेना, सारा खेल आप लोगों को समझ में आ जाएगा। अगर फर्स्ट टाइम विजिट किया इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, बेल आइकन को हिट करना। अगर आप चाहो तो FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों, यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं आने वाले नेक्स्ट पाँच दिन बाजार के लिए कैसे रहेंगे। अगेन आप सभी लोगों को मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि ये जो पूरा ये जो दिसंबर रहने वाला है, कोई भी बीच में पब्लिक हॉलीडे नहीं है। क्रिसमस भी जो आने वाला है वो सैटरडे के दिन है, तो पाँच दिन बाजार लगातार यहाँ पे चलने वाला है। सो यहाँ पे बाजार में आने वाले पाँच दिन में कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट खबरें जिसके चलते बाजार में हलचलें रहेगी, वो मैं आपके सामने यहाँ पे प्रेजेंट करने की कोशिश करने वाला हूँ। सो दोस्तों, सबसे पहले मैं आप लोगों को इंट्रोडक्शन देना चाहूँगा। इंट्रोडक्शन मतलब क्या, फिलहाल जो हमेशा मैं कहता हूँ कि बाजार का माहौल क्या चल रहा है, तो आप सभी लोगों को पता है फिलहाल का जो माहौल है वो नेगेटिव है, बेरिश माहौल जिसको हम लोग कहते हैं, बेरिश चल रहा है। मतलब बाजार गिरने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे, थोड़ा बहुत जंप आ सकता है बट वो टिकने के चांसेस भी कम है। बेरिश माहौल बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे हम लोग को देखने को मिल रहा है, जो बार बार हम लोग टेक्निकल टर्म भी यूज़ करते हैं कि चार्ट पैटर्न ऐसे ऐसे चलता है। So sell on rise, sell on rise का यहाँ पे ट्रेंड ज़्यादा चल रहा है, क्योंकि यही से ज़्यादा पैसे कमाने की कोशिश यहाँ पे हो सकती है। ऐसा क्यों? क्योंकि बाजार के लिए अगर आप लोग देखिए ऊपर जाने के लिए भी कोई तो पॉजिटिव न्यूज़ चाहिए, तो फिलहाल पॉजिटिव न्यूज़ अभी बाजार के लिए बहुत ही लिमिटेड है। एंड अगर जो भी पॉजिटिव न्यूज़ है वो भी हम लोग को जो देखने को मिल रहा है उनमें उतना ज़्यादा स्ट्रेंथ नहीं है कि वो बाजार के बेरिश भी को ख़त्म कर सके, राइट। अनटिल एंड अनलेस सरकार ने कोई अलग ही कोई तो मतलब सरप्राइजिंगली फैक्टर सामने रख दिया तो कुछ चीज़ें बदल सकती है, राइट। वरना बाकी का अगर हम लोग बात करें, बाजार में हमेशा दोस्तों प्लस माइनस चलता है। अभी हम लोगों ने इतना प्लस देख लिया है, सो फिलहाल अभी बाजार में हम लोग को माइनस ज़्यादा देखने को यहाँ पे मिल रहा है, बेरिश व्यू ज़्यादा देखने को मिल रहा है। एंड इसके पीछे के रीजंस तो ऑलरेडी आप लोगों को पता है, जो सरप्राइजेस हम लोग को देखने को मिले हैं फेडरल रिजर्व की ओर से पहले देखने को मिला, बैंक ऑफ इंग्लैंड ने तो उससे भी भारी सरप्राइज दे दिया, उन्होंने तो सीधा इंटरेस्ट रेट ही बढ़ा दिया। उसी के साथ साथ ओमिक्रॉन का खतरा, फॉरेन इन्वेस्टर की लगातार होने वाली सेलिंग, सो इसके चलते लगातार हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं मतलब बॉन्ड टैपरिंग का भी जो पूरा जो प्रोग्राम है, जितना जल्द हो सके बॉन्ड बाइंग करने के लिए जो भी बातें चलती है वो भी मार्च 2022 तक खत्म करने की बात चल रही है। मतलब बाजार से पैसा निकलने की बात कर रहे हैं एंड टेस्ट किया जाएगा अभी बाजार में कितना खुद से खड़े रहने का यहाँ पे दमखम है। सो इसीलिए हम लोगों को यहाँ पे फिलहाल बाजार में गिरावट का माहौल बनते हुए देखने को मिल रहा है। सो ठीक है, अभी हम लोग आ जाते हैं दोस्तों ऐसी कुछ इंपॉर्टेंट खबरें जिसके ऊपर बाजार यहाँ पे रिएक्शन दे सकता है।
सो दोस्तों news number one no doubt यहाँ पे आप सभी लोगों को पता है कोविड नाइन्टीन यस ओमिक्रॉन की यहाँ पे बात करें दोस्तों तो वो चिंता बढ़ाते ही जा रहे हैं। पर सर हमारे इधर तो ऐसा कुछ भी नहीं है। दोस्तों आप बिल्कुल सही बोल रहे हो, मैं विदेश की बात कर रहा हूँ। सारे मार्केट एक दूसरे से लिंक रहते हैं। मैं बार बार आपको बोल चुका हूँ, जब हमारे इधर लोअर सर्किट लग रहा था मार्केट में, तब हमारे इधर इतना कोविड फैल भी नहीं गया था, अमेरिका में वो आ चुका था। तो याद रखिए सारे बाजार दुनिया भर के एक दूसरे के साथ इंटरलिंक यहाँ पे रहते हैं। एंड विदेश की बाजार की मैं बात करूँ, फॉरेन कंट्रीज़ की अगर मैं बात करूँ दोस्तों, वहाँ पे अगर आप चेक करोगे यूरोपियन कंट्रीज़, यूएसए, बहुत ही ज़्यादा केसेस हम लोगों को देखने को वहाँ पे मिल रहे हैं। उसी के साथ साथ जो साउथ अफ्रीका का जो नया वेरिएंट देखने को यहाँ पे मिला है, 89 कंट्रीज़ में हम लोग को फैलते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। इंडिया में भी है, लगभग 126 रिपोर्टेड केसेस हम लोग को देखने को मिल रहे हैं। नंबर ऊपर नीचे यहाँ पे होता रहता है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ एटीन्थ दिसंबर को डब्ल्यू एच ओ ने भी यहाँ पे चिंता जताई इसके चलते, क्योंकि ये जो वेरिएंट है वो उसका जो ट्रांसमिशन है, फैलने का जो क्षमता है वो बहुत ही तेज़ है। अभी तक उतना डेडली साबित नहीं हुआ है, बट बहुत ही तेज़ी से हम लोग को फैलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। इजीली केसेस डेढ़ से तीन दिन में डबल करते हुए देखने को मिल रहा है। एंड बाजार को क्या चाहिए, ऐसे ही तो एक्सक्यूजेस चाहिए। ओमिक्रॉन इसके पहले भी था, बट अभी इंटरेस्ट रेट भी हम लोग को हाइक करते हुए देखने को मिल रहा है। बॉन्ड टैपरिंग प्रोग्राम भी अभी खत्म, यहाँ पे सब कुछ हो जाएगा। सो बाजार को तो मस्त यहाँ पे रीज़न मिल गया है कि जितना हो सके दबाकर माल यहाँ पे बेचा जाए। आप देख सकते हैं जितने भी कंट्रीज़ के नाम सामने आ रहे हैं ये सारे विदेश है। यूके की बात करें, US, France, Spain, Argentina, Italy, South Africa, Canada, European countries की तो हालत तो बहुत ही ज़्यादा कम है। मतलब आप सोच सकते हो कि इतने कम पॉपुलेशन वाले केसेस, मतलब कंट्रीज़ में भी एक एक लाख केसेस हम लोग को देखने को मिल रहे हैं। मतलब किस लेवल तक हम लोग को वहाँ पे खतरा देखने को यहाँ पे मिल रहा होगा। थैंकफुली इंडिया में अभी इतना कुछ है नहीं, 9000 केसेस है जो रिपोर्ट हो रहा है मैं उसके हिसाब से आप लोगों को ये बातें बता रहा हूँ। बट फिर भी दुनिया भर के बाजार एक दूसरे के साथ इंटरलिंक रहते हैं, तो नो डाउट इंडियन मार्केट के ऊपर भी हम लोग को प्रेशर ही देखने को यहाँ पे मिलेगा, क्योंकि जो मैं बार बार यहाँ पे ले रहा हूँ, क्या खतरा विदेश से है, इंडिया में ऐसा कोई बात नहीं, विदेश से बार बार जो खतरा यहाँ पे आ रहा है इसके चलते बाजार में प्रेशर यहाँ पे बना रहने वाला है। एंड इसी के चलते दोस्तों foreign investor F I S selling लगातार बढ़ती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है। फॉरेन इन्वेस्टर को भी रीजन चाहिए होता है। एंड अभी इंटरेस्ट रेट हाइक की बात यहाँ पे सामने बोल दिए, एंड सामने हम लोग को डॉलर भी स्ट्रांग होते हुए देखने को मिल रहा है। डॉलर इंडेक्स भी अगर आप देखोगे तो 92 के करीब हम लोग को चलते हुए देखने को मिल रहा था, राइट नाउ 96 को भी वो क्रॉस कर चुका है। सो ये कुछ संकेत है जो कि हम कह सकते हैं इंडियन बाजार के लिए अच्छे संकेत नहीं होते। हालांकि इसके चलते कोई बाजार खत्म नहीं होता। हमारे दिमाग में एक ही बात होता है कि क्या बाजार खत्म हो जाएगा, ये चीज़ें आती जाती आती जाती रहती है। तेज़ी आएगी तो मंदी भी आएगी, साइडवेज पैटर्न चलेगा, वापस तेज़ी मंदी, ये चलता रहेगा। अच्छे स्टॉक के साथ बने रहिए, कोई चिंता करने की बात नहीं है। फिलहाल की बात करें तो एफ I S आप देख सकते हो दोस्तों, नेट सेलिंग साढ़े दस हज़ार करोड़ के करीब जाते हुए देखने को मिल रही है। कैश मार्केट की बात करें as per the week, and अगर हम लोग यहाँ पे बात करें डी एस, डी एस ने थोड़ा बहुत सपोर्ट दिया है साढ़े छः हज़ार के करीब।
करोड़ के करीब, नो डाउट। सो इसके पीछे का भी रीज़न है, एस, एस I P भी बहुत अच्छा खासा बढ़ चुका है, इसीलिए डी I S थोड़ा बहुत मतलब अच्छा खासा सपोर्ट यहाँ पे देने की कोशिश यहाँ पे कर रहा है। अगर ये डी I S से सपोर्ट ना होता तो बाजार शायद से मुझे ऐसा लगता है कि और भी हज़ार डेढ़ हज़ार पॉइंट तो नीचे यहाँ पे हो ही जाता। सो नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो दोस्तों आप सभी लोगों को पता है रूपी की वीकनेसेस। यस, रूपी की weakness against what, against the US dollar. आप सभी लोगों को पता है बार बार यूएस डॉलर 75 से लेके 70 इसी के रेंज में चलता था एंड 75 बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस बन चुका था, वो उसने ईजिली अभी ब्रेक कर दिया है, 76 के ऊपर चला गया है। एंड जिस तरीके से वो अभी रफ्तार देखने को मिल रही है, ऐसा लग रहा है कि वो 76, 76.50, 77, 78 तक भी यहाँ पे अभी जा सकता है, क्योंकि अभी सारे कंडीशन उनके फेवर में हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं यूएसडी आईएनआर का जो फिलहाल का जो रिलेशन हम लोग उसके हिसाब से अगर बात करें तो अभी डॉलर हम लोग को स्ट्रांग होते हुए देखने को, वैसे भी डॉलर स्ट्रांग ही रहता है बट जिस रफ्तार से वो बढ़ता है उस रफ्तार से वो नहीं बढ़ा था, बट अभी चीज़ें हम लोगों को वापस उसी पुराने लेवल पे कंटिन्यू होते हुए देखने को मिल सकती है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं लगभग लगभग 76.50 के लेवल तक हम लोग को वो जाते हुए भी देखने को यहाँ पे मिल चुका था। सो नो डाउट यहाँ पे जितना ये डॉलर स्ट्रांग होता चला जाएगा उतना ही वो हमारे लिए नेगेटिव पॉइंट भी यहाँ पे ज़रूर रहता है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें तो ऐसे खतरनाक माहौल में भी दोस्तों आईपीओ का मतलब प्राइमरी मार्केट तो मतलब फुल जोश में हम लोग कह सकते हैं, पाँच आईपीओ हम लोगों को यहाँ पे मतलब लिस्ट होते हुए देखने को मिलने वाले हैं। हर दिन कोई ना कोई कंपनी यहाँ पे लिस्ट होने वाली है। श्रीराम प्रॉपर्टीज़ की बात करें, मैप माई इंडिया की बात करें, मेट्रो ब्रांड्स की बात करें, मेड प्लस हेल्थ सर्विसेज की बात करें, डेटा पैटर्न की बात करें, हर एक दिन कोई ना कोई कंपनी लिस्ट होने वाली है। अभी दोस्तों एक आपको आईपीओ से रिलेटेड ज़रूर एक इंपॉर्टेंट बात कहना चाहूँगा। अभी तक आगे जितने भी आईपीओ आएंगे वहाँ पे आप लोगों ने स्ट्रिक्टली बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रे मार्केट प्रीमियम वाली आईपीओस को ही वहाँ पे ज़्यादा प्रेफरेंस देना है, क्योंकि जो अगर कम ग्रे मार्केट प्रीमियम रहेगा तो वो ईजिली वाइप आउट हो सकता है, राइट। रेड गेन में भी हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया है। हालांकि और एक खतरा हम लोगों को कहाँ पे देखने को मिल रहा है, यहाँ पे मेड प्लस हेल्थ में भी यहाँ पे 30% तो देखने को मिल रहा था, नो डाउट, तभी मैंने भी अप्लाई किया था। अभी देखते हैं आगे यहाँ पे चीज़ें क्या होती है। अभी जितने भी आईपीओ आएंगे थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग लिस्टिंग गेन रहेगा तो ही हम लोग आगे बढ़ेंगे, वरना अवॉइड करना ही बेहतर रहेगा। सिचुएशन के हिसाब से मैं बता रहा हूँ, अभी की सिचुएशन वैसी है इसलिए बोल रहा हूँ। कोई भी अगर इंडिविजुअली सिचुएशन चेंज होती है तो वो मैं आपको नोटिफाई कर दूंगा। आईपीओ के ही मार्केट को अगर मैं कंटिन्यू कर दूँ तो और भी कुछ आईपीओ हम लोग को ओपन होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सीएमएस इन्फो सिस्टम ये भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। उसी के साथ साथ 1100 करोड़ जुटाने का प्लान है। एंड सुप्रिया लाइफ साइंस की अगर हम लोग बात करें, कल के दिन ये यहाँ पे क्लोज होने जा रहा है। एक बार चेक कर लेना इस आईपीओ का ग्रे मार्केट प्रीमियम। वैसे ये कंपनी दोस्तों है बहुत ही मजबूत, मुझे ऐसा लगता है लॉन्ग टर्म में ये कंपनी और भी ज़बरदस्त धूम मचा सकती है, बट लिस्टिंग गेन के लिए ग्रे मार्केट प्रीमियम स्ट्रांग होना इंपॉर्टेंट है। फिलहाल तो ग्रे मार्केट हम लोग को 70 से लेकर 100% के बीच में देखने को यहाँ पे मिल रहा था, बट ज़रूर अप्लाई करने से पहले अगर आपने अभी तक अप्लाई नहीं किया है, if I am not wrong शायद से कल के दिन ये आखिरी मौका रहने वाला है। सो एक बार ज़रूर आप लोग ग्रे मार्केट प्रीमियम देख के ही डिसीजन आप लोग ले सकते हो।
देन दोस्तों अगर आप चाहो तो वीडियो को यहाँ पे पॉज करके देख सकते हो कि आने वाले हफ्ते में कौन-कौन से स्टॉक से रिलेटेड क्या-क्या कॉर्पोरेट एक्शन से, इवेंट्स है, किसी का एजीएम है, ईजीएम है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जनरल मीटिंग। बहुत सारे लोग पूछते हैं सर ये ईजीएम क्या रहता है, एनुअल जनरल मीटिंग सुने आप लोगों ने, एनुअल मतलब क्या, साल। सो साल में एक बार कंडक्ट होता है उसको बोलते हैं एजीएम। सो एजीएम कितनी बार कंडक्ट हो सकता है, जैसे मैंने कहा कि साल में एक ही बार तो होगा। अभी ये देखो, ये मैं थोड़ा सा प्रॉपरली ड्रॉ करता हूँ, ये देखो ये 2020 था, ये 2021 है, ये 2022 है, ठीक है। अभी साल में एक ही बार क्या होता है, एजीएम होता है। अभी वापस नेक्स्ट एजीएम यहाँ पे होगा, बट उसके बीच में भी आपको एक जनरल मीटिंग कंडक्ट करनी है, सो उसको बोलते हैं एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जनरल मीटिंग। दो एजीएम के बीच में एक बुलाने वाली जनरल मीटिंग को ईजीएम बोलते हैं। कोई ना कोई बड़ा उनका फैसला रहता है, आप लोग चाहो तो उसको डिटेल में पढ़ सकते हो, आपको समझ में आएगा। देखिए डिविडेंड से रिलेटेड भी कोई ना कोई न्यूज़ आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो डॉलर इंडेक्स। यस दोस्तों, डॉलर इंडेक्स ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना दोस्तों, डॉलर इंडेक्स कितने कंट्रीज के करेंसी से ये निकाला जाता है, क्या इसमें इंडिया का करेंसी इन्वॉल्व रहता है या नहीं। बहुत ही सिंपल है, गूगल में तो आजकल सब कुछ मिल जाता है। अगेन मैं रिपीट कर रहा हूँ, डॉलर इंडेक्स में कितने कंट्रीज का एवरेज यहाँ पे लिया जाता है, मतलब कॉम्बिनेशन का यहाँ रहता है, एंड इंडिया का रुपी क्या इसमें इन्वॉल्व होता है या नहीं। सो डॉलर इंडेक्स की बात करें दोस्तों, ये जितना ऊपर ऊपर जाएगा ना उतना ही हमारे मार्केट के लिए भी ये बुरी खबर रहती है, राइट। फॉरेन इन्वेस्टर का भी थोड़ा सा रुख हम लोग को इससे पता चल जाता है। नेक्स्ट बात करें क्रूड की, तो फिलहाल क्रूड 73 ब्रेंट डब्ल्यू टी I 70 के आसपास चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। नेक्स्ट बात करें तो दोस्तों आप देख सकते हैं अभी गोल्ड यस 50 क्रॉस हम लोग को होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। अभी फिलहाल गोल्ड की अगर हम लोग बात करें तो आप सभी लोगों को पता है एक बहुत बड़ा इवेंट है, कौन सा, बजट। एंड यहाँ पे बताया जा रहा है दोस्तों कि, अ, इंपोर्ट ड्यूटी घटाने की बात हो रही है। बहुत ही बड़ा सरप्राइजिंग फैक्टर है क्योंकि साढ़े बारह टक्के से ऑलरेडी वो साढ़े सात टक्का हो चुका है। अभी बता रहे हैं कि और तीन परसेंट कम करने की बात हो रही है। अभी तक तो कोई फाइनल न्यूज़ तो नहीं है, बट अगर ऐसा हुआ तो गोल्ड तो बहुत ही सस्ता हो जाएगा। मुझे ऐसा लगता है कि इतना सरकार मतलब कोई बेवकूफ़ी वाला डिसीजन नहीं लेगा कि इंपोर्ट ड्यूटी सिर्फ कम करके छोड़ देगा, वो साइमल्टेनियसली जीएसटी बढ़ा देंगे। सो ये हम लोगों को देखने वाला पार्ट यहाँ पे रहने वाला है। बट अगर सिर्फ इंपोर्ट ड्यूटी कम होती है एंड अगर जीएसटी से रिलेटेड कोई भी चीज़ें अनचेंज रहती है, सो हम लोग जर-, जरूर कह सकते हैं गोल्ड हम लोग को हज़ार डेढ़ हज़ार रुपीज़ सस्ते होते हुए देखने को मिल सकता है। मैं अगेन कह रहा हूँ दोस्तों, कंडीशन रहता है, सारी चीज़ें हम लोगों ने यहाँ पे चेक करनी होती है। प्लस अगर देखा गया तो बजट अभी नज़दीक आते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है, तो बहुत बड़े बड़े मीटिंग्स होंगे फाइनेंस मिनिस्टर्स की, उसी के साथ साथ पीएमओ के साथ। अ, कल के दिन भी आप लोगों ने वीडियो, अ, देखा होगा, यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर ने जो बड़े इन्वेस्टर्स रहते हैं, फॉरेन इन्वेस्टर, डीआईएस की बात करें, इक्विटी इन्वेस्टर, उनके साथ भी बातचीत वहाँ पे की है। सो नो डाउट यहाँ पे सरकार के ऊपर भी बहुत ही हैवी प्रेशर है, लगातार फॉरेन इन्वेस्टर एग्जिट होते चले यहाँ पे जा रहे हैं। सो ऐसा कोई फैसला नहीं होना चाहिए जैसे कि एक बार हुआ था एंड बाद में उसको रिवर्स करना पड़ा था, तो इसीलिए बहुत सोच समझ कर उन, उन्होंने डिसीजन यहाँ पे लेना पड़ने वाला है। सो वीडियो को क्लोज करते करते हम लोग जरूर यहाँ पे देखेंगे फिलहाल का बाजार दोस्तों यहाँ पे ऊपर जाने के लिए अगर मैं बात करूँ बहुत ही लिमिटेड रीजन है एंड वो भी कोई ठोस रीजन यहाँ पे नहीं है। एंड इसीलिए रेसिस्टेंस देखोगे दोस्तों हर लेवल पे बहुत ही तगड़े रेसिस्टेंस यहाँ पे बने हुए हैं। सत्रह पाँच सौ तो बहुत ही दूर है दोस्तों, सत्रह तीन सौ बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस लेवल है, इसको तोड़ना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो सकता है।
उसी के साथ साथ सपोर्ट लेवल की बात करें दोस्तों तो सत्रह हज़ार ही शायद से यहाँ पे बहुत ही यस आप देख सकते हैं सबसे करीब का सपोर्ट लेवल ही है सत्रह हज़ार। सो ये बहुत ही क्रूशल लेवल पे अभी बाजार यहाँ पे चल रहा है। एंड फिलहाल जिस तरीके से माहौल है, ज़्यादा नेगेटिविटी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। यूरोपियन बाजार भी बीच में ओपन हो जाते हैं बारह एक के बीच में, तो वहाँ से भी हम लोग को नेगेटिविटी देखने को यहाँ पे मिल जाती है। तो ईजिली ऐसे लेवल्स यहाँ पे ब्रेक होते हुए देखने को मिल सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों के ऊपर आप लोगों ने फोकस रखना चाहिए एंड स्टडी करने की कोशिश करनी चाहिए। सो आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा, तो चाहो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।